जय हिंद दोस्तों, IC 38 short study in Hindi के पार्ट थर्ड में आपका स्वागत है। अ, सबसे पहले मैं एक बात करना चाहूँगा, इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं क्योंकि यूट्यूब के स्टैट्स के अकॉर्डिंग 75% लोग जो हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, हमारे इन ट्यूटोरियल्स को देख रहे हैं, वो इसको सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे। तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, हमें भी ग्रो करने का मौका दें। अभी चलते हैं चैप्टर्स की तरफ, नेक्स्ट पार्ट की तरफ। तो दोस्तों अभी हमारा ये चैप्टर है life insurance proposal stage documentation, यानी कि प्रपोजल स्टेज पे क्या डॉक्यूमेंटेशन लगते हैं। अब सवाल ये आता है प्रपोजल स्टेज होती क्या है। चलो ये इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। पहले आपको बता दूं प्रॉस्पेक्टस, इस स्टेज का प्रॉस्पेक्टस क्या है। प्रॉस्पेक्टस आ गया ये, ठीक है। It is a legal formal legal document used by insurance company that provide detail about the product. देखिए आप क्या समझे, ये क्या है, ये एक ऐसा लीगल डॉक्यूमेंट है। प्रॉस्पेक्टस क्या है, लीगल डॉक्यूमेंट है जो Insurance कंपनी द्वारा कस्टमर्स को शो किया जाता है, जिसमें प्रोडक्ट की सारी इंफॉर्मेशन होती है, ठीक है। अब प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन इसमें क्या होती है, prospectus used by life insurance company should state the following under each of plan of insurance. Meaning IRDA के अकॉर्डिंग कि जो भी प्रॉस्पेक्टस कस्टमर को शो किया जाएगा Insurance कंपनी के द्वारा, अपने प्रोडक्ट के डिटेल जो भी दिखाई जाएगी, उसमें क्या-क्या दिखाया जाएगा। उसमें सबसे पहले दिखाया जाएगा कस्टमर को टर्म्स एंड कंडीशंस, ठीक है, स्कोप ऑफ बेनिफिट गारंटीड और नॉन गारंटीड। देखिए प्लान दो टाइप के होते हैं जिनमें स्कोप ऑफ बेनिफिट जो होता है, जो बोनस होता है वो गारंटीड होता है, कुछ में गारंटीड बोनस होता है, कुछ में नॉन गारंटीड होता है। तो ठीक है, ये आगे आप सीखते जाएंगे जैसे काम करेंगे। एंटाइटलमेंट्स, एंटाइटलमेंट्स मतलब जो हेडिंग है, जो मेन चीज़ें उसमें मिलने वाली है वो अच्छे से डिफाइन की हुई चाहिए, जैसे यहाँ पे एंटाइटल किया हुआ है, ये, ये आ गया एंटाइटलमेंट्स, ठीक है। एक्सेप्शंस, एक्सेप्शंस का मीनिंग आ गया कि एक्सेप्ट क्या चीज़ें नहीं मिलने वाली, प्लान में क्या क्या एक्सेप्शंस है, क्या क्या टर्म्स एंड क्लॉज हैं जिसमें नहीं मिलने वाला। Whether the plan is participating, whether the plan is participative और नॉन पार्टिसिपेटिव, क्या ये प्लान कंपनी के प्रॉफिट में पार्टिसिपेट कर रहा है या नहीं कर रहा, नॉन पार्टिसिपेटिव, ठीक है। ये प्रॉस्पेक्टस फॉर्म में लिखा हुआ होना चाहिए, ये सारी टर्म्स एंड कंडीशन ये लिखी होती है। अब प्रॉस्पेक्टस क्या होता है, देखिए जब कई बार होता है कि जब स्टूडेंट को कॉलेज एडमिशन लेने जाता है उसमें कहा जाता है कि प्रॉस्पेक्टस फॉर्म ले लीजिए, जाइए आप प्रॉस्पेक्टस फॉर्म खरीद लीजिए, ठीक है। अब उसमें क्या होता है, उसमें सारी डिटेल्स होती हैं, कौन से सब्जेक्ट हैं इस कॉलेज में, कौन से नहीं हैं, कौन से डिपार्टमेंट में कितने टीचर्स हैं, कौन कौन प्रोफेसर है, एचओडी कौन है, वो सारी डिटेल्स वहाँ दी होती है। तो वही चीज़ सेम यहाँ पे होती है इंश्योरेंस में। प्रॉस्पेक्टस जो होता है उसमें सारी पॉलिसी के रिलेटेड डिटेल दी हुई होती है, कौन सा प्लान है, इसमें टर्म्स एंड कंडीशन क्या है, बेनिफिट कितना है, क्या क्या चीज़ें नहीं मिल रही हैं, क्या मिल रही हैं, ठीक है, ये चीज़ें सभी उसमें आ जाती हैं। अभी नेक्स्ट, उसके बाद आ गया प्रपोजल फॉर्म। प्रपोजल फॉर्म क्या होता है? The insurance policy is a legal contract between insurer and a policy holder. ये हमने पीछे पढ़ा कि ये जो इंश्योरेंस पॉलिसी है वो एक किस्म का, एक टाइप का कॉन्ट्रैक्ट है इंश्योरर, इंश्योरर मीन कंपनी और पॉलिसी होल्डर के बीच में, पॉलिसी होल्डर के बीच में, पॉलिसी होल्डर मीन्स इंश्योर्ड के बीच में। As is required for any contract it has a proposal and its acceptance. जैसे कि किसी भी हर एक कॉन्ट्रैक्ट में, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट अगर होगा उसमें क्या होगा, एक पर्सन, एक व्यक्ति जो है वो प्रपोज करेगा कोई चीज़, कोई बात को लेके प्रपोज करता है कि ये चीज़ हम ऐसे करेंगे, और दूसरा उसको एक्सेप्ट करता है, एक्सेप्टेंस होती है उसमें, राजीनामा होता है। The application document used for making the proposal is commonly known as proposal form. वही एप्लीकेशन फॉर्म जो यूज़ किया जाता है उसी को प्रपोजल फॉर्म बोला जाता है, ठीक है। अब इंश्योरेंस में जो प्रपोजल फॉर्म वो होता है जो जब हम किसी व्यक्ति का बीमा करते हैं या पॉलिसी करते हैं, सबसे पहले जो फॉर्म हम उस व्यक्ति का भरते हैं जिसमें उसका नाम, पता, उसकी एज, उसकी फैमिली हिस्ट्री, उसकी मेडिकल हिस्ट्री, ठीक है, उसका ऑक्यूपेशन के रिलेटेड, उसकी इनकम, हम सारी चीज़ें वहाँ पे भरते हैं। एंड में वो प्रपोजर जो है, वो जो पॉलिसी करवाने वाला पर्सन जो है, जो हमारा कस्टमर है, वो उस पर साइन करता है कि ये जो इन्फॉर्मेशन है सारी सही है, ये मैं खुद लिख के दे रहा हूँ। तो उस फॉर्म को बोला जाता है प्रपोजल फॉर्म, ठीक है। वो प्रपोज कर रहा है, उसमें कस्टमर में, कस्टमर ने अपनी सारी इन्फॉर्मेशन लिख के दे दी और वो अपने आप को इन्फॉर्मेशन लिख के अपने आप को प्रपोज कर रहा है कंपनी के आगे कि ये मेरी इन्फॉर्मेशन है, ये मेरा डाटा है, लीजिए अब आप मेरा इंश्योरेंस कीजिए, आप मुझे इंश्योरेंस दीजिए, ठीक है। वो होता है प्रपोजल फॉर्म। ये प्रपोजल स्टेज चल रही है, प्रपोजल स्टेज चैप्टर का नाम है, ये वही स्टेज होती है जिसमें ये डॉक्यूमेंटेशन होती है, ठीक है। ये क्वेश्चन आता है मॉरल हैजर्ड से रिलेटेड। मॉरल हैजर्ड होता क्या है? मॉरल हैजर्ड क्या है? It is the likelihood that a client's behaviour might change as a result of purchasing a life insurance policy and such a change would increase the chance of loss, ठीक है। इसका मीनिंग क्या हुआ? मॉरल हैजर्ड वो चीज़ होती है जैसे कई बार होता है, आपने देखा होगा, जैसे कुछ लोग क्या करते हैं कि अरे यार मैंने तो पॉलिसी करवा रखी है, मैं तो बाइक तेज़ चलाऊंगा तो क्या, मर गया तो घर वालों को पैसे मिल जाएंगे, ठीक है, मैं गाड़ी बहुत गंदे तरीके से चला रहा हूँ, इसमें क्या, मर गया तो घर वालों को मिल जाएंगे पैसे। कुछ लोग काम ही ऐसे होते हैं, कुछ प्रोफेशन ऐसे होते हैं, लोग जानबूझ के रिस्क लेना शुरू कर जाते हैं, ठीक है। ये जानबूझ के रिस्क लेना किस वजह से कि मैंने पॉलिसी करवा रखी है, ठीक है, जा-, जानबूझ के रिस्क लेना शुरू कर देना, उस चीज़ को बोला जाता है मॉरल हैजर्ड, ठीक है। जानबूझ के बिहेवियर में चेंज आना, क्लाइंट के बिहेवियर में चेंज आना बीमा लेने के बाद, उसे मॉरल हैजर्ड बोला जाता है।
उसके बाद आ गया वैलिड एज प्रूफ्स, ठीक है। जब भी हम किसी का बीमा करते हैं तो उसमें हम उनसे कुछ डॉक्यूमेंट्स लेते हैं, वही डॉक्यूमेंट्स हम ये डिस्कस कर रहे हैं। अब हम उनसे क्या-क्या लेते हैं, सबसे पहले मैं ये आपको ये बता दूं एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में, ए एम एल नॉर्म्स। ये क्या है कि आई आर डी ए से भी, हर एक कंपनी की तरफ से भी, ये जो है इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से एक लॉन्च किया गया था, उसको बोलते हैं पी एम एल ए 2002। इसमें ये डिसाइड किया गया था किसी भी इंश्योरेंस कंपनी में, किसी भी लीगल बिजनेस में India के जो दो नंबर का पैसा, जो गलत तरीके से कमाया हुआ पैसा जो है उसको एंटर नहीं होने दिया जाएगा सिस्टम में। तो उसके लिए कुछ नॉर्म्स रखे गए, कुछ डॉक्यूमेंट्स हम कस्टमर से लेते हैं, उनको बोलते हैं A M L norms, anti money laundering norms, ठीक है। अब आते हैं हम वैलिड एज प्रूफ पे। अब जब हम बीमा करने जाते हैं किसी का, तो उससे हम एक कस्टमर से हम एक एज प्रूफ मांगते हैं, एज प्रूफ या आइडेंटिटी प्रूफ जिसको आ, मांग लेते हैं हम, वो हम एज प्रूफ मांगते हैं। अब एज प्रूफ जो है, स्टैंडर्ड एज प्रूफ एक होते हैं, एक टाइप के एज प्रूफ है स्टैंडर्ड एज प्रूफ। दूसरी टाइप के एज प्रूफ होते हैं नॉन स्टैंडर्ड एज प्रूफ। देखिए नाम से पता चल जाता है, स्टैंडर्ड मतलब वो एज प्रूफ जो वैलिड है, जो स्ट्रॉन्ग स्ट्रांगली वैलिड है। नॉन स्टैंडर्ड जो ऐसे ही आगे, जिनको कोई भी ऐसे बना सकता है, फरलो आगे, ठीक है। अब स्टैंडर्ड एज प्रूफ्स में क्या आता है, स्कूल एंड कॉलेज सर्टिफिकेट। जैसे हम किसी का टेंथ की मार्कशीट ले लेते हैं, कॉलेज का सर्टिफिकेट जो हमें डेट ऑफ बर्थ बताता है, वो आ गया फर्स्ट स्टैंडर्ड एज प्रूफ। दूसरा आ गया birth certificate extracted from municipal record, ठीक है, म्यूनसिपैलिटी से जो हमें बस बर्थ सर्टिफिकेट इशू किए जाते हैं। पासपोर्ट आ गया स्टैंडर्ड एज प्रूफ। आपको पता है पासपोर्ट कितनी मुश्किल से बनना, कितनी इंक्वायरी होती है, सी बी आई, आई बी, ये वो, पुलिस की इंक्वायरी। तो ये एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग और अच्छा स्टैंडर्ड एज प्रूफ है। पैन कार्ड, पैन कार्ड भी टेंथ मार्कशीट या बिना आधार कार्ड के नहीं बनता, ठीक है। अब आधार कार्ड क्या है, देखिए इस लिस्ट में आधार कार्ड नहीं है, क्योंकि Aadhaar card standard age proof भी है, वो भी स्टैंडर्ड एज प्रूफ में आ जाता है, वो आइडेंटिटी कार्ड भी है, वो नेशनैलिटी कार्ड भी है, ठीक है। उसके बाद आगे सर्विस रजिस्टर, सर्विस रजिस्टर जो लोग जॉब करते हैं, जो नौकरी करते हैं, उनका सर्विस रिकॉर्ड जो है वो भी स्टैंडर्ड एज प्रूफ माना जाएगा एज के लिए। अच्छा, उसके बाद आ गया, ये दो मैं बीच से छोड़ रहा हूँ, ये तीसरे पे आओ, identity card in case of defence personnel, ठीक है। डिफेंस पर्सनल जो भी हैं उनका जो आइडेंटिटी कार्ड है उस पर भी उनकी डेट ऑफ बर्थ होती है, वो भी एक स्टैंडर्ड एज प्रूफ माना जाता है, ठीक है। अब आ जाएं इस पर जो छोड़े हुए मैंने, सर्टिफिकेट ऑफ बैप्टिज्म, ठीक है।
Certificate extracted from a family Bible if contain the date of birth. Second, third आ गया marriage certificate issued by Roman Catholic church, ये भी स्टैंडर्ड एज प्रूफ में आते हैं, ठीक है। अब ये तीनों चीज़ें जो हैं ये क्रिश्चियनिटी क्रिश्चियनिटी से रिलेटेड है। क्रिश्चियन लोगों में होता है ये सर्टिफिकेट ऑफ बैप्टिज्म उनको इशू होता है, ठीक है। क्रिश्चियन लोगों में ये फैमिली बाइबल का होता है, उनमें रोमन कैथोलिक चर्च उनको मैरिज सर्टिफिकेट इशू करता है, उस पर वो डेट ऑफ बर्थ लिखता है। ये भी हमारे India में वैलिड स्टैंडर्ड एज प्रूफ है, ठीक है। उसके बाद आगे नॉन स्टैंडर्ड। देखिए नॉन स्टैंडर्ड में यही चार आते हैं। हॉरोस्कोप, हॉरोस्कोप का मतलब आ गया कुंडली, कुंडली जो जन्म कुंडली होती है उस पर भी डेट ऑफ बर्थ होती है। देखा जाए तो वो बिल्कुल एग्जैक्ट होती है, चलो उसको नॉन स्टैंडर्ड में गिना जाता है अकॉर्डिंग टू IRDA। सेकंड आ गया राशन कार्ड। राशन कार्ड को भी नॉन स्टैंडर्ड में गिना जाता है ना, क्योंकि राशन कार्ड को कार्ड में आपको पता है वहाँ पे आईडीए से एज लिख लिख दी जाती है, कितनी एज है 43 लिख दिया 43, चाहे उसकी 44 है चाहे उसकी 50 है, ठीक है। राशन कार्ड भी नॉन स्टैंडर्ड की कैटेगरी में आता है। An affidavit by way of self declaration, कोई पर्सन सेल्फ डिक्लेयर करता है कि मेरी इतनी एज है, वो एफिडेविट लिख के देता है कोर्ट से या नोटरी अटेस्ट या कहीं से भी अटेस्ट करवा के, तो वो भी नॉन स्टैंडर्ड में आता है। Certificate from village panchayat, panchayat से सर्टिफिकेट ले लिया, सरपंच की स्टैंप लगवा ली या कुछ भी, वो भी नॉन स्टैंडर्ड में आता है। ये एज, अब दोस्तों सवाल ये आता है कि स्टैंडर्ड और नॉन स्टैंडर्ड एज प्रूफ क्यों? जब हम भी किसी का भी बीमा करते हैं या पॉलिसी कोई कस्टमर लेता है, अगर उसने स्टैंडर्ड एज प्रूफ लगाया है तो उसको नॉर्मल रेट्स ही लगेंगे, इंश्योरेंस के नॉर्मल रेट्स लगेंगे। अगर वो नॉन स्टैंडर्ड एज प्रूफ से अपना बीमा करवाना चाहता है तो एक तो उसको बड़ा बीमा नहीं मिलेगा, बिल्कुल छोटा सा बीमा वो ले पाएगा। दूसरा नॉन स्टैंडर्ड एज प्रूफ से उसको पॉलिसी का जो प्रीमियम लगेगा, जो रेट्स लगेंगे वो ज़्यादा लगेंगे। इस वजह से हम स्टैंडर्ड एज प्रूफ ही लेते हैं, ठीक है। दोस्तों IRDA की गाइडलाइन के अकॉर्डिंग ईच इंश्योरर, हर एक इंश्योरर को चाहिए कि वो AML पॉलिसी बनाए, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग पॉलिसी बनाए। और हर साल क्या होता है कि IRDA उसकी कॉपी जो है इंश्योरर मतलब इंश्योरेंस कंपनी से कॉल करता है। उसमें क्या होता है कि उसमें हर कंपनी के इंटरनल पॉलिसीज, प्रोसीजर और कंट्रोल कि वो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के लिए क्या क्या मेजरमेंट ले रहे हैं, appointment of principal compliance officer. Main चीज़ ये आ गई जो आपको की जा रही है, recruitment and training of agent on AML measures. जो भी agent रिक्रूट किए जाते हैं उनकी जो ट्रेनिंग की जाती है उसमें उनको एंटी मनी लॉन्ड्रिंग वाले मेजर्स जो है सभी उनको करवाए जाएँ, उनको सिखाए जाएँ, ठीक है। ये चीज़ मैं आपको बताना चाहता था कि आपको भी जब आगे काम करना है या कुछ भी करना है तो आपको कोशिश करनी है कि किसी भी ऐसे इंसान का पैसा जो गलत तरीके से कमाया गया है वो सिस्टम में एंटर ना हो, ठीक है।
उसके बाद आ गया, अब उस चीज़ के लिए एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के लिए क्या किया जाता है, नो योर कस्टमर, KYC ली जाती है कस्टमर से, नो योर कस्टमर किया जाता है। It is a process used by a business to verify the identity of their client. हर बिजनेस में, बैंक्स में भी KYC ली जाती है। उसमें क्या है कि ये अपने क्लाइंट की एक आइडेंटिटी लेने के लिए ये प्रोसेस किया जाता है, उनसे डॉक्यूमेंट्स लिए जाते हैं, ठीक है। अब agent एक आपको agent को KYC में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेने होते हैं कस्टमर से, ठीक है। फोटोग्राफ्स, ये दोस्तों देखिए, ये आप साथ साथ में ये काम भी सीख रहे हैं, अपने काम कैसे करना है, फॉर्म्स पे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, और ये क्वेश्चन भी आने हैं आपको पेपर में। इस पेपर का मोटिव यही होता है कि जो लोग, जो इंसान पास होंगे, जो लोग पास हो, वो ट्रेंड हो, वो लोगों को समझाने के लायक हो, उसको नॉलेज हो, इसीलिए ये exam लिया जाता है, ठीक है। चलो आइए, तो आपको कस्टमर से क्या लेना है, एक तो पहले फ़ोटोग्राफ लेने हैं कस्टमर के, कि जिसकी पॉलिसी हो रही है उसी का फ़ोटो लग रहा है, ठीक है। एज प्रूफ लेना है, पीछे एज प्रूफ आपको बताया standard and non standard, standard और नॉन स्टैंडर्ड में से क्वेश्चन आता है, ठीक है, ये आप याद रखें। Proof of address, proof of address में आ जाता है driving licence, passport, electricity bill या बैंक पासबुक, उस पर एड्रेस होता है। Proof of identity, driving licence, passport, ID, PAN card. उसके बाद income proof document in case of high value transaction. दोस्तों ध्यान दें, हाई वैल्यू ट्रांजैक्शन, जब भी आप कोई बड़ी पॉलिसी करते हैं, बड़ा बीमा करते हैं जिसमें बड़ा प्रीमियम कस्टमर पे कर रहा है, तो उसमें इनकम प्रूफ भी लिया जाता है। इनकम प्रूफ में आ जाता है अगर वो जॉब कर रहा है उसका सैलरी सर्टिफिकेट, अगर वो बिजनेस कर रहा है तो उसकी वो ITR की रिटर्न या GST की रिटर्न जो भी कॉपी है, ठीक है, वो उसमें अटैच करनी पड़ती है हाई वैल्यू ट्रांजैक्शन बड़े बीमा में, ठीक है। अब फोटोग्राफ तो आप कस्टमर का ले लेंगे, age proof, driving licence, identity card, ये सारी चीज़ें आधार कार्ड आपकी रिक्वायरमेंट पूरी कर देता है, इसलिए इजीली आधार कार्ड को लगा दिया जाता है, ठीक है। अब बात आ गई FPR, फर्स्ट प्रीमियम रिसिप्ट। आप जब काम करेंगे आगे, आप बार बार सुना करेंगे FPR, FPR ले लो, FPR कहाँ रखी, ठीक है। तो FPR का मीनिंग है फर्स्ट प्रीमियम रिसिप्ट। जब आप किसी की पॉलिसी करते हैं तो सबसे पहली जो प्रीमियम वाली रिसिप्ट होती है उसको बोला जाता है first premium receipt, FPR। An insurance contract commence when the life insurance company issue the FPR। जब भी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी जब भी FPR इशू कर देती है, फर्स्ट प्रीमियम की रिसिप्ट जो इशू कर देती है कि आप कस्टमर को ये फर्स्ट प्रीमियम की रिसिप्ट मिल जाएगी, तो इसका मतलब है, उसका मीनिंग होता है कि कॉन्ट्रैक्ट जो है स्टार्ट हो गया, ये कॉन्ट्रैक्ट स्टार्ट होने का प्रूफ होता है, ठीक है। The FPR is the evidence that the policy contract has begun. यही FPR जो है वो एक प्रूफ होता है कि अब कॉन्ट्रैक्ट शुरू हो गया है। अब FPR किस लिए इशू की जाती है? वो इसलिए इशू की जाती है, इसलिए वो प्रूफ दिया जाता है क्योंकि जो पॉलिसी डॉक्यूमेंट है वो थोड़े दिनों के बाद बन के आता है, तो कस्टमर को तब तक कैसे पता चलेगा कॉन्ट्रैक्ट शुरू हो गया है, मेरी पॉलिसी शुरू हो गई है, मेरा रिस्क कवर स्टार्ट है, अगर इनकेस कोई मिस हैपनिंग हो जाए, घर वालों को, नॉमिनी को पैसे मिलेंगे नहीं मिलेंगे, तो FPR उस चीज़ का एक प्रूफ होता है, ठीक है।
अब क्वेश्चन ये आता है कि फर्स्ट प्रीमियम रिसिप्ट पे क्या क्या होता है, क्या क्या लिखा होता है। Contains, first premium receipt contains सबसे पहले name and address of the life assured, ठीक है, वो तो ऑब्वियस सी बात है एफपीआर में सबसे पहले लाइफ एश्योर्ड का कस्टमर का नाम और उसका एड्रेस लिखा होगा। पॉलिसी नंबर उसको जो इशू होता है वो पॉलिसी नंबर उस पर लिखा होता है। प्रीमियम अमाउंट पेड, उसने कितना प्रीमियम अमाउंट पे किया है। Method and frequency of premium payment, method and frequency में आ गया, मेथड मतलब चेक पेमेंट की है या कैश पेमेंट की है, फ्रीक्वेंसी वो मंथली भर रहा है, क्वार्टरली, हाफ ईयरली, ईयरली, जो भी है। Next due date of premium payment, अगला प्रीमियम उसने कब भरना है, नेक्स्ट ड्यू कब है, ठीक है। Date of commencement of risk, मतलब रिस्क कितनी डेट से स्टार्ट हो जाएगा। कुछ प्लान्स होते हैं उनका डेट ऑफ डीओसी जिसको बोलते हैं शॉर्टकट में, date of commencement of risk कुछ देर के बाद स्टार्ट होता है किसी, ठीक है, तो वो उस पर लिखा होता है कब से डीओसी स्टार्ट हो रही है उनकी date of commencement of risk. Date of final maturity of the policy, ये भी एफपीआर पे लिखा होता है। उसके बाद की जितनी भी प्रीमियम रिसिप्ट होती हैं उन पे नहीं लिखा होता, फर्स्ट प्रीमियम रिसिप्ट पे ये लिखा होता है, ठीक है। Date of payment of last premium, अब लास्ट प्रीमियम जो पॉलिसी पंद्रह साल की है या बीस साल की है तो लास्ट प्रीमियम वो कब पे करेगा, ये सब उस पर लिखा होता है। और finally sum assured, sum assured का मीनिंग कितने का उसने बीमा लिया, पाँच लाख का, आठ लाख का, ये भी उस पर लिखा हुआ होता है फर्स्ट प्रीमियम रिसिप्ट पे। इसमें से भी क्वेश्चन आएगा आपको, ठीक है। उसके बाद आ गया पॉलिसी डॉक्यूमेंट। पॉलिसी डॉक्यूमेंट को आप लोग, हम लोग पॉलिसी बॉन्ड भी बोलते हैं। वो जो बड़ा सा एक कार्ड होता है जिस पे कॉन्ट्रैक्ट के बारे में सारी डिटेल्स दी होती हैं कि पॉलिसी शेड्यूल्स क्या हैं, उसमें प्रोविज़न क्या है, कि इस पॉलिसी में क्या क्या मिलेगा, क्या नहीं मिलेगा, कितने परसेंट क्या रेट है, वो सारी जो डिटेल्स है पॉलिसी डॉक्यूमेंट में दी गई होती है। It is evidence of contract between the assured and the insurance company. देखिए अब आप कंफ्यूज होंगे कि पीछे मैंने बोला कि जो एफपीआर है वो भी एक एविडेंस है कि कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, लेकिन वो एविडेंस ये है कि इंश्योरेंस कंपनी और इंश्योरर के बीच, इंश्योर्ड के बीच में कॉन्ट्रैक्ट जो है वो स्टार्ट हो गया। स्टार्ट होने का वो वो एविडेंस है कि अब स्टार्ट हो गया, आज से वो स्टार्ट हो गया जब एफपीआर इशू होगी। लेकिन जो पॉलिसी डॉक्यूमेंट है वही सही एविडेंस है कॉन्ट्रैक्ट का इंश्योरेंस कंपनी और कस्टमर के बीच में। एफपीआर सिर्फ स्टार्ट होने का प्रूफ है कि स्टार्ट हो गया है, जो सही जो प्रूफ है वो पॉलिसी डॉक्यूमेंट ही है, ठीक है। अभी आएंगे हम ग्रेस पीरियड, ठीक है। अब ये चैप्टर अगला शुरू हो गया, इसमें पॉलिसी की कंडीशंस है, ठीक है, वो चैप्टर ख़त्म हो गया। पॉलिसी की कंडीशन क्या है? सबसे पहले पॉलिसी कंडीशन है जो समझने वाली बातें हैं। ग्रेस पीरियड क्या होता है, नाम से पता चला जाता है grace period. The grace period clauses grants the policy holder an additional period to pay the premium after it has begun due. Grace period वो पीरियड होता है जब पॉलिसी ड्यू हो जाती है, जिस डेट पे पॉलिसी ड्यू हो जाती है, पेमेंट के लिए ड्यू हो जाती है कि हमने इस डेट को पेमेंट करनी है पॉलिसी की, उसके बाद भी कुछ दिन ऐसे मिलते हैं जब पॉलिसी पे करने के लिए लेट फीस नहीं लगती। उस पीरियड को ग्रेस पीरियड बोला जाता है जिसमें लेट फीस नहीं लगेगी, ठीक है। अब स्टैंडर्ड लेंथ जो है ग्रेस पीरियड की वो क्या होती है? Standard length of grace period मतलब ग्रेस पीरियड कितने दिन का होता है? वो होता है एक महीने का, वन मंथ और थर्टी वन डेज़, ठीक है। कुछ महीने तीस दिन के होते हैं, ठीक है, कुछ महीने तीस दिन के होंगे, कुछ अट्ठाईस वाला भी आता है हमारा, ठीक है। तो जब आपको क्वेश्चन आएगा ये पेपर में, उसका आंसर अगर ये किसी भी ऑप्शन में से ये आ, पूछा गया है तो उसका आंसर यही होगा। आप सिर्फ वन मंथ वाले को टिक करेंगे वो गलत होगा, थर्टी वन डेज़ को क्लिक करेंगे वो भी गलत होगा, उसका आंसर होगा वन मंथ और थर्टी वन डेज़ यहाँ पे कंबाइंड है। अगर कंबाइंड ऑप्शन नहीं है वहाँ पे फिर आप वन मंथ लगा सकते हैं, ठीक है। रीइंस्टेटमेंट, रीइंस्टेटमेंट क्या होता है? Policy reinstatement, it is process by which a life insurance company puts back into force a policy that has either been terminated because of non payment of premium और has continued under one of the non fortified provision, ठीक है। मीनिंग ये है, रीइंस्टेटमेंट क्या होती है कि कोई भी ऐसी पॉलिसी जिसमें अब ये ड्यू डेट थी, ड्यू डेट के बाद ग्रेस पीरियड मिला, ग्रेस पीरियड के बाद कुछ ऐसे दिन दिए जाते हैं जब तक वो लेट फीस के साथ भी कस्टमर पैसे पे कर सकता है, प्रीमियम पे कर सकता है। अगर वो उन दिनों के बाद, जैसे सिक्स मंथ होता है वो मैक्सिमम कंपनीज में, सिक्स मंथ्स के बाद भी वो पे नहीं कर पाता तो वो पॉलिसी क्लोज मानी जाती है। क्लोज मतलब वो लैप्स मानी जाती है कि वो पॉलिसी नहीं चल रही, लैप्स है। उस पॉलिसी को दोबारा स्टार्ट करना उसको बोलते हैं रीइंस्टेटमेंट या रिवाइवल, पॉलिसी रिवाइवल। अब उस रिवाइवल में क्या होता है दोस्तों, उस रिवाइवल में कस्टमर से फिर से डॉक्यूमेंट, केवाईसी के डॉक्यूमेंट लिए जाते हैं, उससे हेल्थ के रिगार्डिंग उसका DGH declaration of good health के डॉक्यूमेंट्स लिए जाते हैं और फिर प्रीमियम लेट फीस के साथ उस पॉलिसी को रिवाइव कर दिया जाता है। उस प्रोसेस को बोलते हैं रीइंस्टेटमेंट या रिवाइवल ऑफ द पॉलिसी. सबसे पहले होता है ऑर्डिनरी रिवाइवल। ऑर्डिनरी रिवाइवल होता है कि छः महीने के अंदर अंदर ही पॉलिसी है, वो काउंटर पे ही हम पैसे देके कुछ लेट फीस के साथ वो पॉलिसी चल पड़ती है, नॉर्मली डिक्लेरेशन देके, ठीक है, नॉर्मल से कस्टमर से डिक्लेरेशन ली जाती है, ठीक। सेकंड होती है loan cum revival. Loan cum revival का मीनिंग होता है कि जो पॉलिसी के पहले पहले पैसे उसने जमा कराए हैं, लैप्स होने से पहले जो उसके पैसे जमा हुए हैं उनकी अगर कुछ लोन वैल्यू है, उसी लोन वैल्यू को लेके उस पॉलिसी को स्टार्ट कर दिया जाता है। उसमें क्या होता है, कस्टमर का रिस्क कवर भी शुरू हो गया। उस टाइम पे अगर उसके पास पैसे नहीं थे, लोन से उसने वो रिस्क कवर शुरू कर दिया, बाद में लोन के वो पैसे चुकाता रहेगा और पॉलिसी के नेक्स्ट प्रीमियम भरता रहेगा। ये कैटेगरी आ गई लोन कम रिवाइवल की, इंश्योरेंस शुरू हो जाता है उसमें, ठीक है। स्पेशल रिवाइवल्स आ गए जिसमें मेडिकल कस्टमर से मेडिकल की डिमांड की जाती है, डॉक्यूमेंट्स लिए जाते हैं, वो उस टाइप की कैटेगरी में आ गया स्पेशल रिवाइवल्स। और उसके बाद आते हैं इंस्टॉलमेंट रिवाइवल। इंस्टॉलमेंट रिवाइवल जो है बड़े कम किए जाते हैं कंपनीज़ के द्वारा, लेकिन ये ऑप्शन रहती है हमेशा। इसमें क्या होता है कि सपोज़ मेरा थर्टी थाउजेंड प्रीमियम बना है टोटल पे करने के लिए, और मैं कंपनी के साथ एक रिटर्न में बाय एंडोर्समेंट या रूल्स एंड रेगुलेशन के हिसाब से उनसे मैं क्लियर कर लेता हूँ कि मैं दस दस हज़ार हर महीना पे करके ये इंस्टॉलमेंट का रिवाइवल का जो अमाउंट है वो पे कर दूँगा, तो आप मेरा रिस्क कवर स्टार्ट कर दीजिए। ये उस कैटेगरी में आ जाते हैं। ये मैं आपको आइडिया देना हूँ, ये रिवाइवल्स का जो है मैं आपको डिटेल में पूरा नहीं समझाया क्योंकि हर कंपनी के अलग अलग रूल है, हर कंपनी अलग अलग डॉक्यूमेंटेशन लेती है। अगर स्पेशल रिवाइवल एल आई सी में कुछ हो रहा है तो एच डी एफ सी लाइफ में, एस बी आई लाइफ में वो कुछ और होगा, ठीक है। तो ये आपको मैंने आइडियाज़ दे दिए कंसेप्ट समझने के लिए, रिवाइवल होता क्या है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन बड़ा कम आता है। अब क्वेश्चन यहाँ से आता है नॉमिनेशन, ठीक है। नॉमिनेशन क्या होती है? वैसे तो आप सबको पता होगा नॉमिनेशन क्या होती है। Nomination is where the life assured proposes the name of the person to whom the sum assured should be paid by the insurance company after their death. Nomination का मतलब होता है अपना वारिस लिखना, मेरे बाद मेरे पैसे का कौन वारिस है, मेरे पैसे किसको मिलने चाहिए, मेरी प्रॉपर्टी किसको मिलनी चाहिए, ठीक है, वो नॉमिनेशन होती है वा, वा, आ, लिखना, ठीक है। Does nominee does not have any right to the whole और पार्ट ऑफ द क्लेम। अब नॉमिनी मैं आपको बताता हूँ, जब भी हम पॉलिसी लेते हैं, जब वो कस्टमर पॉलिसी लेता है तो उसको वहाँ पे एक नॉमिनेशन करनी पड़ती है, ठीक है। अब नॉमिनेशन की आप कोशिश कीजिए, जो नॉमिनेशन है जिसका इंश्योरेबल इंटरेस्ट है उसी के नाम से नॉमिनेशन हो, जैसे हस्बैंड का वाइफ में, किसी पर्सन का उसके पेरेंट्स में, बच्चे में, उसी के नाम की नॉमिनेशन करनी चाहिए। थर्ड पार्टी, थर्ड किसी और के, जैसे भाई बहन के नाम की नॉमिनेशन तब की जानी चाहिए, वैसे तो हो जाती है पर सही प्रैक्टिस ये है तब की जानी चाहिए अगर उसका और कोई नहीं है नॉमिनेशन के लिए, या पेरेंट्स नहीं है, वाइफ नहीं, मैरिड नहीं है पर्सन, इस वजह से, ठीक है, नॉमिनेशन ये आ गई। अब नॉमिनेशन जो है इंश्योरेंस एक्ट के सेक्शन 39 के अकॉर्डिंग होती है, ठीक है। ये क्वेश्चन आता है नॉमिनेशन किस प्रोविज़न के अकॉर्डिंग होती है, सेक्शन 39। अब याद रखने का तरीका आपको बताऊं, एन फॉर नॉमिनेशन तो एन फॉर नाइन, ठीक है, 39। ये अगर क्वेश्चन पेपर में आ जाता है तो आप इसे याद रखें। Nomination can be made when the policy is bought और देयर आफ्टर। यहाँ पे लिखा हुआ है कि जब भी पॉलिसी खरीदी जाती है तब नॉमिनेशन करनी कर सकते हैं, बाद में भी कर सकते हैं, बाद में इसको जितनी मर्जी बार चेंज कर सकते हैं। Nomination is not applicable to the section six of married women property act, जो हमने पीछे डिस्कस किया था मैरिड वुमेन प्रॉपर्टी एक्ट, अगर वो इम्प्लीमेंट हो रहा है तो नॉमिनेशन वहाँ पे एप्लीकेबल नहीं होती, वहाँ पे नॉमिनेशन नहीं होती, ठीक है। Policy money payment is made to surviving nominee. ये बहुत से लोगों का क्वेश्चन होता है कि अगर नॉमिनी की डेथ हो गई है तो वो पैसा किसको मिलेगा, नॉमिनी की भी अगर डेथ हो गई है तो वो सर्वाइविंग नॉमिनी, उससे अगला जो नॉमिनी बनता है उसको दिया जाएगा, ठीक है। असाइनमेंट कैंसल्स नॉमिनेशन, जब भी हम किसी पॉलिसी की असाइनमेंट कर देते हैं तो नॉमिनेशन ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाती है, ठीक है। इस चीज़ को ज़रूर याद रखें, ये भी इससे रिलेटेड भी एक क्वेश्चन पेपर में आता है, ठीक है। एडिशन, चेंज और cancellation of nomination is allowed.
अब एक पॉलिसी टर्म है, एक पॉलिसी में आप जब मर्जी नॉमिनी को ऐड कर सकते हैं, एक से ज़्यादा नॉमिनी हो सकते हैं किसी भी पॉलिसी में, ठीक है। आप नॉमिनी को चेंज भी कर सकते हैं और किसी को कैंसिल भी कर सकते हैं, अपनी नॉमिनेशन से निकाल के किसी और को ऐड भी कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, nomination shall be by endorsement. Endorsement मैंने आपको बताया था क्या होता है कि रूल्स एंड रेगुलेशन के हिसाब से लिखत पढ़त में ऑफिस के रिकॉर्ड में भी उसको अपडेट होगा, पूरे तरीके से नॉमिनेशन वैसे ही होनी चाहिए, ठीक है। अब असाइनमेंट्स, असाइनमेंट का क्वेश्चन आ गया, असाइनमेंट पढ़ते हैं आगे, ठीक है। तो दोस्तों असाइनमेंट क्या है? The term assignment originally refer to refer to transfer of property by writing as distinguished from transfer by delivery, ठीक है। ये मैं आपको सीधी भाषा में बताता हूँ। ये डायग्राम देखिए आप, असाइनमेंट हो रही है, ये इंश्योरेंस पॉलिसी की असाइनमेंट हो रही है। Assigner who transfer is right, assignee है whom the transfer whom the right is transfer, ठीक है। असाइनमेंट क्या होती है, इसके पीछे कोई वैल्यूएबल डील, सपोज मैं बैंक के पास जाता हूँ, मैं बैंक को बोलता हूँ कि मुझे लोन दीजिए, वो बोलते हैं आपके पास कुछ कोई चीज़ है वैल्यूएबल जिसके अगेंस्ट हम आपको लोन दे दें, तो मैंने कह दिया कि मेरे पास इंश्योरेंस पॉलिसी है, ठीक है। उसमें क्या होता है कि मैं इंश्योरेंस पॉलिसी को लेकर बैंक के पास जाता हूँ और मैं उस पॉलिसी को बैंक के नाम पे असाइन कर देता हूँ, मैं असाइनमेंट कर देता हूँ बैंक के नाम पर, ठीक है। उस कंडीशन को बोलते हैं असाइनमेंट। कोई मॉनेटरी बेनिफिट के लिए, मॉनेटरी डील के लिए मैंने अपनी प्रॉपर्टी, इंश्योरेंस पॉलिसी भी एक किस्म की प्रॉपर्टी है, एक टाइप की प्रॉपर्टी है, उसमें पैसे हैं, उसकी कुछ वैल्यू है, वो प्रॉपर्टी मैंने बैंक को असाइन कर दी, ठीक है। अब इस केस में मैं हुआ असाइनर, क्योंकि मैं अपने राइट्स, अपनी पॉलिसी, अपनी पॉलिसी के सारे राइट्स जो हैं वो मैं बैंक को ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। बैंक एक टाइप का उसका ओनर बनता जा रहा है, और बैंक क्या आ गया, बैंक आ गया असाइनी, ठीक है। असाइनमेंट अब दो टाइप की होती है, एक होती है कंडीशनल, एक होती है एब्सोल्यूट असाइनमेंट। कंडीशनल देखो नाम से पता चलता है, कंडीशनल मतलब शर्त वाली, इसमें शर्त है। Assign conditional assignment provide the policy shall revert back to the life assured on his or her surviving the death of maturity और डेथ ऑफ द असाइनी, ठीक है। इसमें क्या होता है, इन केस वो तो सिर्फ एक किस्म की गिरवी चीज़ रखी हुई है बैंक के पास कंडीशनल में, उसमें ये शर्त होती है कि जब ये पॉलिसी मैच्योर होगी या या फिर इसका मैं सर्वाइविंग बेनिफिट जो मुझे आएगा, या फिर असाइनर असाइनर की डेथ हो जाती है, तो उस पॉलिसी की जो पेमेंट है वो उसी को जाएगी, बैंक को नहीं जाएगी, मतलब असाइनी को नहीं जाएगी, वो असाइनर को ही जाएगी, बैंक कस्टमर को ही जाएगी। उसमें ये कंडीशन होती है, वो सिर्फ गिरवी होती है, लेकिन उसमें जो बेनिफिट होते हैं वो बैंक नहीं ले सकता उसके बेनिफिट, ठीक है। अब एब्सोल्यूट का नाम क्या है, एब्सोल्यूट का मतलब पूरी पूरे फुली टाइप का सरेंडर कर दिए, सारे ही राइट्स बैंक को ट्रांसफ़र कर दिए कि भाई अगर मैं पैसे नहीं दे पाया या कुछ भी है तो इस पॉलिसी के जो भी पैसे होंगे, अगर सर्वाइविंग बेनिफिट होगा, जो मेच्योरिटी होगी या डेथ क्लेम होगा, वो बैंक अपने पास रख लेगा। उस टाइप की असाइनमेंट जो है उसको एब्सोल्यूट असाइनमेंट बोला जाता है, ठीक है। अब असाइनमेंट्स की भी कुछ कंडीशंस होती हैं, मैं आपको एक मिनट कंडीशंस बताता हूँ इसकी।
Provision of section 38 assignment. अब असाइनमेंट जो है, जैसे पीछे हमने पढ़ा नॉमिनेशन जो है 39, एन फॉर 9 और एन फॉर नॉमिनेशन, जो सेक्शन, लेकिन जो असाइनमेंट है ये सेक्शन 38 में डिस्क्राइब की गई है इंश्योरेंस एक्ट में, ठीक है। सेक्शन 38, ये सेक्शन पूछी जाती है, ये क्वेश्चन आता है, ठीक है। अब इसको याद रखने के लिए ए फॉर असाइनमेंट 8 तो ई फॉर होता है, पर अगर इंडियन प्रोनाउंसिएशन के हिसाब से ए फॉर 8 बोल सकते हैं, ए ए, ठीक है। अब असाइनमेंट के रूल क्या होते हैं? Assignment has to be by endorsement. अब हर चीज़ का रूल, पहला फर्स्ट रूल तो यही है एंडोर्समेंट, ठीक है। नॉमिनेशन भी ऐसी है। Assignment notice should be in written. Assignment जब होती है, जब बैंक के नाम असाइनमेंट की जाती है, तो इस, वो जो बैंक है वो नोटिस इंश्योरेंस कंपनी को भेजता है कि ये पॉलिसी असाइन करने के लिए हम आपके पास भेज रहे हैं, ये पॉलिसी हमने बैंक ने असाइन करनी है, कस्टमर से लेनी है, ठीक है। तो वो उसका जो नोटिस है वो इंश्योरेंस कंपनी के पास जाता है। Insurer should record the registered assignment. और जो भी जितनी भी पॉलिसीज़ जो असाइन होती हैं, जिनकी असाइनमेंट होती है, उन सभी कंपनी पॉलिसीज़ का जो रिकॉर्ड है इंश्योरर मतलब इंश्योरेंस कंपनी के पास रहता है। वहाँ पे एक असाइनमेंट रजिस्टर ऑलवेज मेंटेन रहता है, उनको पता होता है कि कौन सी पॉलिसी असाइन हुई है, ठीक है। असाइनमेंट कैंसल्स नॉमिनेशन, ये आपने पहले पहले पढ़ पढ़ लिया कि जब असाइनमेंट की जाती है तो नॉमिनेशन ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाती है, ठीक है। Assignment should be supported by valuable consideration. अब जो असाइनमेंट होगी उसके पीछे कोई वैल्यूएबल डील होनी चाहिए, ऐसे नहीं है कि कोई भी मुंह उठाएगा तो असाइनमेंट कर लेगा, ऐसे ले भाई असाइनमेंट कर दी, उसके पीछे कोई वैल्यूएबल डील होनी चाहिए, जैसे कि लोन हो गया। Assignee can do another assignment. अब ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पेपर में आता है, इसकी एक केस स्टडी आती है कि अगर मैं मिस्टर राम की पॉलिसी है वो शाम को असाइन कर रहे हैं, क्या शाम आगे किसी और को असाइन कर सकता है? तो इसका आंसर होगा यस, क्योंकि असाइनी जो है उसके पास राइट्स आ जाते हैं, वो मालिक बन जाता है उस पॉलिसी का, तो वो आगे असाइन कर सकता है। Assignee can do another assignment, ठीक है। ये क्वेश्चन आएगा आपको पेपर में। अब अल्ट्रेशन क्या क्या कर सकते हैं, जब असाइन असाइनी जो है जब उसके पास पॉलिसी आ गई वो उसमें क्या क्या चेंजेस कर सकता है, तो इनडायरेक्टली मैं आपको बता दूं कि जो वो मालिक बन गया वो सारी चेंजेस कर सकता है। Change in the certain class of insurance और टर्म, उसके टाइम पीरियड में चेंजेस कर सकता है। Reduction in the sum assured, sum assured में चेंज कर सकता है। Change in the mode of payment, अगर ईयरली है तो हाफ ईयरली कर सकता है। Change in the date of commencement of policy की डीओसी उसकी चेंज कर सकता है असाइनी। एक पॉलिसी की दो पॉलिसीज में कन्वर्ट कर सकता है। Removal of extra premium, restrictive clause को रिमूव करवा सकता है। Without profit to profit plan में भी जा सकता है। नेम की करेक्शन है, अगर नेम कोई गलत है उसको भी करेक्ट करवा सकता है। Settlement option for payment of claim and grant of double accidental benefit, most of policies में एक्सीडेंटल के डबल बेनिफिट होते हैं, उस चीज़ में भी जो असाइनी है वो अल्ट्रेशन कर सकता है, ठीक है। इस चीज़ को दोस्तों ध्यान से समझ लें, ये इसका क्वेश्चन ज़रूर आएगा।
तो दोस्तों ये था पार्ट थर्ड। इसमें मैं ज़्यादा कवर नहीं कर पाया क्योंकि चीज़ें अच्छे से समझानी होती। पार्ट फोर्थ भी आएगा, उसमें अंडरराइटिंग, क्लेम, कंप्लेंट्स के बारे में जो होता है ग्रीवियंस रिड्रेसल, वो भी दिखाऊंगा। लेकिन दोस्तों मेरी आपसे यही एक शिकायत है कि सब्सक्राइब नहीं हो रहा चैनल 75%, जैसे कि मैंने बताया लोग सिर्फ देख रहे हैं, व्यू बहुत ज़्यादा है, लोग अच्छे से सीख रहे हैं, exam दे रहे हैं, लेकिन सब्सक्राइबर्स नहीं आ रहे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लें और जो भी आपके कैंडिडेट्स इससे तैयारी कर रहे हैं, जिनको आप तैयारी करवा रहे हैं, जो समझ रहे हैं, तो वो भी प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें। हमें भी ग्रो होने का मौका दें, ग्रो करने का मौका दें। थैंक्स।